नमस्कार बहुत स्वागत है आपका छूई मुई या लाजबन्ती जिसे हम साई प्लांट भी कहते हैं औस दिये गुनों के साथ इसके तांतरिक प्रियोग भी किये जाते हैं तो आज हम आपको दोनों ही चीजे बताएंगे तो चले जानते हैं उसके गुन और फायदे के बारे में चूई मुई यानि कि लाजबन्ती का पौधा आपको तो पता होगा जिसके पत्तियों को अगर टच करें तो अपने अपने वो मुड़ने लगते हैं जैसे कि वो सर्मा रहे हैं अब देखिए आप अगर सचमुच में अपने करीब से चूई मुई को पौधा को देखा होगा तो आप बरवस इसकी पत्तियों को जरूर चूए होंगे क्योंकि इनकी पत्तियां आपस में सिकोडने लगती है हलांकि ये पौधा बारमासी पौधा है और जिसका उप्योग बहुत सारी स्वास्त की समस्याओं को दूर करने के लिए भी किया जाता है वैसे इस पौधे की सरमीली परकिर्ती के कारण इसके बिसे इस अलग पहचान है आप इसको आसानी से पहचान सकते हैं छुई मुई की पतियां और जड़ में एंटी वाइरल और एंटी फंगल गुन होते हैं जिस कारण यह कई रोगों से लड़ने में सक्चम भी है अब देखिए जैसे कई बार होता है आँखों की नीचे डाक सकल हो जाता है सारी रिक कमजोरी होती है या फिर आँखों की पर निकलने में यह पौधा मदद करता है खासकर अगर डियाबिटीज के रोगी है तो लाजबंती के पौधे का कारहा पिलाने से बहुत लाब मिलता है कारहा कैसे बनाएंगे देखिए चुई मुई की आप 100 ग्राम पतियों को 300 ml पानी में डालकर पारहा बनाकर आप डियाबि वेदिक चिकित्सा में ज्यादा किया जाता है वैसे तनाव को भी कम करने वाला ये पौधा है और मस्तिस्क का स्वास्त बढ़ाता है यानकी मन की जो समस्या है मांसिक टेंसन उसको भी कम करता है माना जाता है कि लाजबंती के पत्तों का चुड़न गाय के दूद के साथ होती है देखिए पथरी बेगरे में भी इस लजवन्ती के पौधे का प्रयोग किया जाता है लेकिन आज हम आपको एक टोटका बताएंगे हलाकि हम आप से तीन चार टोटके सेयर करेंगे तो चलिए हम सुरुआत करते हैं आप वीडियो के अंतक बने रहेगा अभी तक हमने इसके प्रकृती की बात की फाइदे की बात की और कौन से वीमारी में कार आता है ये भी हमने आपको पताया लेकिन क्या आपको पता है लाजवन्ती का पौधा अगर आप घर में रखें तो सुख समरिद्धी बढ़ता है अगर आपके घर के गमले में हो तो और साथ ही कई तरह की मुस्किल समस्याओं से बाहर भी निकालता है तो चुई मुई का पौधा चुई मुई का मतलब ही होता है सर्मा जाना मुर्जा जाना तो इसके प्रयोग हैं सबसे पहले हम एक प्रयोग आपको बताएं फिर आगे के टॉपिक पे आएंगे तो सबसे पहला अगर पती में नहीं बनता है या फिर आपके रिस्ते में कोई भी सास है बहू है या फिर आपके घर में कोई भी रिस्ता हो मा बेटी का हो मा बेटे का हो बाप बेटे का हो तो नहीं बन रहा है रिस्तों में आपको लगता है लज्जा सरम है ही नहीं बहुत बार लोग लिहाज के लोग ऐसा नहीं करते तो आपके घर में भी लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है आपको लग रहा है यह सही नहीं है घर की बाते बाहर नहीं जाने चाहिए तो ऐसे में आप एक छोटा सा प्रियोग कीजेगा हला कि बहुत सारे लोग आधूनिक हो रहे हैं हमारे कहने का गलत तात पर मत निकालिएगा लेकिन ये परियोग आपके लिए अच्यूक काम करेगा करेंगे किस दिन किसी भी रवी बार या मंगल वार के दिन ये परियोग आप कर सकते हैं लेकि छूई मुई के पौधे के पास एक दिन पहले आपको आना है अगर आप रवी बार करेंगे तो सनी बार क कभी कभी भी जा सकते हैं सुबह से साम तक के बीच अंधिराखोने के बाद मच जाईएगा लाजबंदी के पौदे के पास आप किसी विपात्र में जल ले कर जाईए और कुछ आपको ले नहीं जाना चाहे तो एक सुपाड़ी एक सिकावी रख सकते हैं अगर आपके घर के हैं तो फिर सिफ जलाब डाल दीजे और उनसे प्राइता करें हाज और कर बिंती करें कि हम आपके पास कल आएंगे हमारे घर में कुछ समस्याएं हैं रिस्तों में प्रेम नहीं है या फिर रिस्तों की समस्या है हम चाहते हैं कि जैसे आप एक लजज़ा सिल गहना ओड़े उसी तरह हमारे भी घर परिवार के लोग एक गहना ओड़े रहें लज्जा का और किसी भी तरह का उद्धन्टता ना हो तो आप ये उनसे प्रात्ता कीजिए और बोलिए कि हम आपको कल लेने आएंगे अगले दिन सुबह थोरा सा मिट्टी कोड़ कर पूरा प्रेड नहीं उखारना अप थोरा सा जड़ तोड़ लें एक टुक्रा भी तोड़ लें तो भी चलेगा और इस जड़ को आप पीस कर पानी में या मिछी चीज में चाय, खीर, कॉफी, किसी भी चीज में आप मिछाई म मेदें यकिन मानिए वो आपकी बात नहीं टालेगा आपका कहना मानेगा रिष्टे में कैसी भी प्रॉब्लम होगी वो समाप्त हो जाएगी बहुत सिंपल प्रयोग है पर कीजे जरूर दूसरा प्रयोग अगर आपको लगे कि आप उनको नहीं खिला पा रहे हैं नहीं दे प पास जाएए जिससे आप चाहते हैं वो आपके रिस्तों का मान रखें उनके पास आप जाएए वो आपको देखते हैं तो यकिन मानिए यह जो आपके माथे पर इसका तिलक लगा हुआ है यह आपके आपके लिए एक तरह से वसी करन का काम करेगा सौने वाला बेक्ति आप की बात को मानेगा तो देखे अब हम एक और आपको बात बता दें कि लाजबंती का पौधार घर में हमेशा ही इसान कोन में यानि पूरब उत्तर कोना में ही लगाईए यह जादा अच्छा रहेगा परती दिन इसमें जल दें इसकी सेवा करें आपके कुंडली का राहू दोस भी समाप्त होता है घर में धंधाने बड़ता चला जाता है याद रखिए घर के इसान कोन में ही लगाना है और लाजबंती के पौधा को हमें सही आद रखना है आपको दूसरी बात देखिए लाजबंती का पौधा आपके घर में है तो ये dari chauffeur को दोर करता है घर में मान समान बढ़ जाता है घर में हरको एक दूसरे को समान देते हैं चुकि इसका नाम ही है चुई मुई लाजबंती अब हम इसका तीसरा परियोग बताने जा रहे हैं आपको लेकिं उसके पहले का और बात जान ले पौधे के जहां भी आपने लगाया है की आसपास ना होने दे यह आपके धन की मुश्किलों से आपको बचाता है और सनी देब को प्री है लाजबंती के पुस्प तूलसी की तरह लाजबंती का पौधा बी अदभुत औशदिय गुनों से भ़रा हुआ है और साथ ही लाजबंती का पौधा आपके घर में है तो 30% हो जाते हैं तो कृष्ण कांता का बेल जिसमें नीले रंग का पूस्प होता है और ये पूस्प और लाजबंती का पूस्प दोनों ही पूस्प अगर नियमीत रूप से आप सनी देप को और पीद करें या भगवान स्री कृष्ण को और पीद करें तो आपके जीवन में पौधे से धन प्राप्ति के महाप्रियोग किये जाते हैं आकस्मी धनलाब जिसको हम लोटरी जुवा सट्टा सेयर मार्केट विगरे कहते हैं उसी से तो लाजबंती यानि की छुई मुई के पौधे के साथ किया जाता है सनी बार के दिन आप सुबा सुबा सुरियोदे से पहले उट ले असनान बेगर करके पौधे के पास जाईए आपके घर में गार्डन में जहां भी है जाकर जल और पीत करें पौधे में और हाथ जोड़ कर बोलें मन में मन ही मन बोलिए कि लोटरी बेगर में आपकी जीत हो और फिर एक बात और कहिए कि आप जब जीत तो इस गार्डन के या जो भी मालिक है या जहां भी आपने देखा है वहां पर आसपास कहीं कह दीजे मंदिर में इतना पैसे है चलाएंगे वादा कीजिए और या फिर किसी गरीब की हेल्प करेंगे और फिर आप चले आईए और ऐसा आप अगले दिन फिर जाएए और ज पहले दिन वादा लेना है दूसरे दिन जाकर थोड़ी सी पत्ती लेना है और दूसरे आप बहां में बांदे आपने पॉकेट में पर्स में रख ले और अगले दिन टिकट खरी दे हलाकि हम यह नहीं कहते हैं कि आप इस प्रयोग को करके टिकट खरी लें लेकिन ऐसा तंत डखे कि आसपास गंदगी ना हो प्रती दिन जल दे घर में धन धाने की ब्रधी होती है चुकि सनी देप को लाजबंती का पुस्प बहुत प्री है और पौधा भी अध्भूत और गुनों से भरा हुआ है तो लाजबंती का पौधा नकात्मक उर्जा को समाप्त करता है और इसमें जब पुस्प पाते हैं वो सनी देव को आप अर्पीत करते रहें आपके सनी दोस समाप्त होंगे घर का निगेटिव एनरजी खत्म होगा और इस पौधे की खासियत हमने आपसे सेयर की फिलाल आपसे भीदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्स